अभी विमेंस डे पे हम लोगों ने देखा कि नारी शक्ति क्या नहीं कुछ कर सकती, और कुछ ऐसे एग्जाम्पल दो लड़कियों ने अभी सेट किया है। आज हम आपको मिलवाएंगे उन दो लड़कियों से जिन्होंने अपनी बाइक पर 6000 किलोमीटर की दूरी तय की है। मकसद क्या था, अकेले जब ये पूरी नॉर्थ से पूरा साउथ तक का सफ़र किया, क्या उद्देश्य था, बात करेंगे और इनका एक्सपीरियंस क्या था। और रास्ते में जो एक्सपीरियंस होता है वही लाइफ में आपकी काफ़ी मैटर करता है आपको चैलेंजेस फेस करने के लिए। हमारे साथ है दिल्ली की डोनिटा और chandigarh की दिव्या संधू। अपनी अपनी बाइक पर ये लोग निकले थे। ड्रग्स नहीं, एजुकेशन ज़रूरी, नो से no to drugs, yes to education, ये इनका पर्पस था। पहले डोनिटा से बात करेंगे। डोनिटा, बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Umesh.
आप लोग जब निकले, आपने कहा कि हम एक समाज में एक अवेयरनेस लानी है कि ड्रग्स से लोग दूर रहें। बहुत सी कैंपेन चलती हैं, हमने देखा पिछले काफ़ी सालों में, लेकिन जब दो लड़कियां बात करती हैं कि से no to drugs, yes to education, और बाइक पे, मन में क्या ख्याल आया कि काफ़ी चैलेंज भी आएंगे सामने?
I think yes, because हुआ क्या था कि एजुकेशन uh, हम दोनों के लिए बहुत क्लोज था। हम दोनों एडवोकेट करते हैं एजुकेशन को लेके, और साइमल्टेनियसली uh, हमें क्या लगा था कि while we are talking about, जैसे हम लोग एजुकेशन के बारे में बात तो कर ही रहे थे, बट साइमल्टेनियसली हमें लगा था कि there are several other reason जिसके वजह से uh, बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं और education is not reaching where it has to. So that's the reason why Divya actually came up, जिन्होंने पहले एक राइड किया था। उस टाइम पे उनको uh, वहाँ से लगा था कि not just education के बारे में नहीं करना चाहिए, drugs is also a big problem. So that is when उन्होंने फिर डिसाइड किया कि ये वाला जो राइड होगा हम लोग एजुकेशन के ऊपर तो फोकस करेंगे, प्लस बच्चों को और बाकी लोगों को ये भी बताएंगे कि स्टे अवे फ्रॉम ड्रग्स।
तो जब शुरू हुआ आपका सफ़र, कहते हैं ना लड़की जो बाइक पे जा रही होती है तो काफ़ी अच्छी चीज़ें, मैं दिव्या से पहले भी हम बात कर चुके हैं, तो जो रास्ते का एक्सपीरियंस है वो क्या रहा आपका?
आई थिंक हम uh, मेरे लिए, because ये मेरे लिए पहला लंबा राइड था। uh, दिव्या काफ़ी कर चुकी हैं तो एक्सपीरियंस राइडर भी हैं। uh, मेरे लिए ये पहली बार था। आई थिंक कुछ चीज़ें आप एक्सपेक्ट करके चलते हैं जब आप पढ़ते हैं, आप अपना रिसर्च करते हैं, कुछ चीज़ें तो आपको पता होती है कि ये चीज़ें आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, but I think throughout the journey India का पूरा कल्चर जो हमें देखने को मिला, अलॉन्ग विद that meeting अलग अलग स्टेट से लोगों से मिलना, uh, दूसरे स्टेट से खाना खाना, जो लोकल क्विजीन था वो एक्सपीरियंस करना, प्लस मीटिंग पीपल, क्योंकि अब हम मशीन्स पे हैं at the end of the day. So हमने क्या रियलाइज किया था कि कहीं ना कहीं जहाँ पे मेरे को स्पेसिफिकली बाइक्स के साथ चैलेंजेस आ रही थी, जहाँ भी हो रहा था, इवन लोकल मैकेनिक्स जो थे for that matter, even they were so helpful. मतलब उन्होंने मेक श्योर किया था कि जहाँ पे भी मेरे को प्रॉब्लम हो रही थी, उन्होंने अपना काम छोड़ के, क्योंकि हमने उनको बताया कि हमारा एक बहुत लंबा जर्नी है, हमें ऑलमोस्ट चार पाँच हज़ार किलोमीटर्स कवर करने हैं इतने दिनों में, तो उन्होंने अपना काम सब छोड़ के उन्होंने पहले मेरा काम बाइक का काम किया एंड they made sure कि they put me back on the road.
बाइक
In fact
Divya, मैं आपके पास आऊँगा। हाँ बिल्कुल। अ, पहले तो मैं ये अ, क्योंकि बता दें कि ये कहाँ से कहाँ तक था 6000 किलोमीटर, ताकि क्लैरिटी हो जाए कि कहाँ से आपने शुरू किया और किन किन स्टेट्स को कवर किया।
ये एक्चुअली मैं यहाँ chandigarh से निकली थी और chandigarh से हम मैं गई हूँ ट्वेंटी सेकेंड को डॉन, डॉन के पास। मैं इन्हें डॉन बुलाती हूँ। तो दिल्ली से हम लोगों ने ट्वेंटी थर्ड को शुरू किया। तो हम लोग पहले जयपुर गए, राजस्थान गए, गुजरात गए। गुजरात के बाद हम लोग राजस्थान से होते हुए हम लोग गुजरात गए। गुजरात के बाद हम लोग सूरत पहुँचे। सूरत के बाद हम लोग महाराष्ट्र गए। महाराष्ट्र के बाद हम लोग कोल्हापुर रुके क्योंकि बाइक का कुछ काम था and they were so good कि मतलब उन लोगों ने अपना टाइम निकाला, जबकि उस दिन बंद था सर्विस सेंटर। उन लोगों ने स्पेशली सर्विस सेंटर खोला क्योंकि बाइक के साथ, डॉन की बाइक के साथ प्रॉब्लम आ रही थी, तो उन्होंने और चार्जेस भी नहीं लिए उन्होंने।
प्रॉब्लम आ रही थी।
It was a free free service which was very, we we are very thankful to you. उन्होंने ये किया। उसके बाद हम लोग गए मुंबई से निकल के बैंग, बैंगलोर गए। कोल्हापुर के बाद वी वेंट टू बैंगलोर।
तो टोटल कितने कितने स्टेट्स आपने कर किया अगर मैं गिनती?
अठारह अठारह ये अठारह से ज़्यादा ही होंगे।
अठारह स्टेट्स इस पूरी जर्नी में।
हम उड़ीसा वहाँ पे हम लोग हाँ अठारह ही करे हैं, लेकिन हम लोग जो की पॉइंट्स है एजुकेशन के वहाँ होकर आए हैं। जैसे हम लोग, मैंने इनको एक्सपीरियंस करवाया, इनको खुद से ही वो एक्सपीरियंस हो गया, वो एनलाइटमेंट हुई है सन टेम्पल की, जिसके ऊपर एक अपने आप में, क्योंकि पहले लोग मंदिरों में जाते थे पढ़ाई के लिए, बच, माँ बाप अपने बच्चों को मंदिर में भेजते थे।
हम्म, हाँ। हम्म
अभी भी मुसलमानों में भी अब वो मस्जिद में भेजते हैं एजुकेशन के लिए।
हम्म मदरसों में।
तो वो एक्सपीरियंस वो एक्सपीरियंस हुआ है। उसके बाद हम बोधि ट्री गए हैं, महात्मा बुद्ध की, जहाँ पे एनलाइटमेंट हुई थी, वहाँ पे it's education, so it's education everywhere.
hmm
बस हम लोग उसके बारे में अब बात करनी बंद कर दी है।
हम्म
तो हाँ, उसके बाद we came back to Delhi, Calcutta गए।
Delhi.
कैलकाटा वाज ब्यूटीफुल, मतलब हाँ
एटीन स्टेट्स आपने पूरे नाप दिए। अच्छा, बीच में जैसे कहा कि बाइक्स आपकी खराब हुई, आप सुबह कितना सफर करते थे, कब रुकते थे, कहाँ पे?
वो तो डॉन को कंप्लेंट्स है <laughs> कि हम चार घंटे सोते थे, ठीक है, और early morning three o'clock we use to leave, तीन बजे निकलते थे क्योंकि ट्रैफिक का कुछ पता नहीं था।
अच्छा। हाँ।
काफ़ी जगहों पे ना कुछ पैचेस थे हाईवे के, जीके के, जहाँ पे काम चल रहा है, वो उसको दोबारा से रीबिल्ड कर रहे हैं और बा, बाकी चौड़ा कर रहे हैं। जैसे पहले वन लेन हाईवे होता था, वो टू लेन थ्री लेन, कई जगहों पे सिक्स लेन कर रहे हैं, तो बड़ा कर रहे हैं। उसकी वजह से इतना ज़्यादा ट्रैफिक है, इतनी ज़्यादा धूल मिट्टी है। कुछ जगहों पे तो बारिश भी मिली हम लोगों को। So we were very thankful कि हम लोग सुबह तीन बजे उठ पाए, by four o'clock we were on the highway, और हमने एक एक दिन में सेवन हंड्रेड तक हम लोगों ने किया है कंप्लीट।
क्या कवर किया?
यस,
और देखिए, बीइंग एक्सपीरियंस, आपको तो काफ़ी एक्सपीरियंस है, डोनिता का पहला बड़ा एक राइड था। आपको एक्सपीरियंस में रास्ते का इसलिए पूछ रहा हूँ कि लोग जब रुकते थे, सेल्फी लेते थे, मैंने देखा कि आपने वीडियोस भी शेयर करते थे।
तो देखो मेरे को तो एक्सपीरियंस है, तो मुझे पता है कि how to handle people. For her it was very new. एक जगह आई थी, बिहार झारखंड का बॉर्डर था, जहाँ पे एक पुलिस ऑफिसर ने हम लोगों को, उनका नाम भी है मेरे पास, हम लोगों ने फोटोग्राफ खिंचवाई थी, उन्होंने बुला लिया।
ये भाई that experience we wanted to have that in book, पर मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक्सपीरियंस। ये अपनी बाइक से उतरी नहीं, मैं इनके पास गई हूँ कि उतरो ना, बुला रहे हैं, चाय तो पीते हैं। ये वहीं do we have to, do we have to, ये उतरी नहीं लड़की।
हम्म। क्या डर लग रहा था?
नहीं, एक्चुअली uh, हुआ क्या था कि just before that there was a motorcycling incident that had happened.
हाँ।
So I हुआ क्या था कि for the next two three days जब तक वो केस सॉल्व नहीं हो रहा था and things were not happening.
हम्म। हम्म, अच्छा, मैं बीच में बता दूं कि जब आप दोनों ये राइड कर रहे थे,
जी
हाँ, उड़ीसा में थे,
हाँ, तो झारखंड में एक बहुत गलत और बड़ा दर्दनाक हादसा हुआ कि एक फॉरेन कपल के साथ एक मॉलेस्ट हुआ, रेप का सात लोगों पे, सेवन पीपल थे।
मॉलेस्ट हुआ, सेवन पीपल
आप लोग उस समय दो अ, स- अ, दिन दूर, दो अ, दिन दूर थे शायद।
एग्जैक्टली, हम लोग उड़ीसा में थे उस टाइम पे जब हम लोगों ने हॉल्ट लिया ही था, जब वो भी बाइक राइड कर रहे थे, तो इसलिए हम लोग उनके साथ ज़्यादा रिलेट कर पा रहे थे बिकॉज हम भी दो इंडिविजुअल्स थे जो रोड पे सेम, और हमारा वो था कि हम भी जिस रास्ते से वो लोग गए थे दूसरे दिन, उसके दो दिन बाद हम लोग सेम रास्ते झारखंड से ही जाने वाले थे।
हम्म। वो भी बाइक राइड कर रहे थे ना। हम्म।
तो जो एक्सपीरियंस ये जो बता रही है वो उसी का था, क्योंकि हमने उसी के आसपास था।
उसी के आसपास था। हाँ,
बिकॉज उसके बाद इवन दो हम लोग यूजुअली जब आप रोड पे चलते हैं, आप रोड पे बाइक राइड पे भी जाते हैं, तो आप यूजुअली सेफ्टी का आप अपना ध्यान रखते हैं, बट
या
मन में मैं इसलिए सवाल एक और मन में आया, जब एप- ऐसा एपिसोड हुआ और आप ऑलरेडी उस ट्रैक पे हो जा रहे हो, है ना, आपने जाना उस रास्ते से, एक बार कहीं मन में ख्याल आता है फैमिली से बात हुई हो कि नहीं ये हुआ है, कहाँ पे हो, वापस आ जाओगे, पर अरे यार दिल सा होता है ना कि यार करें या ना करें।
जी
जब ये मैंने पढ़ा तो मेरा एक्चुअली सबसे पहले ये कंसर्न था कि ये जो इंसिडेंट हुआ है झारखंड का, आई वॉज डेड श्योर, मैंने इनको भी बोला था आई एम डेड श्योर ये हाईवे पे नहीं हुआ है, I am dead sure ये हाईवे पे हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता।
interior में एपिसोड
और वो वही हुआ, उन लोगों ने जो हॉल्ट लिया था वो कहीं अंदर हाईवे छोड़ करके जंगलों में खेतों के बीच में टेंट लगाया था, एंड दे वर इनसाइड ऐसी जगहों पे जो कि बहुत रिमोट एरियाज है गवर्नमेंट के थ्रू भी।
जंगल, हाँ हाँ, हम्म,
और आई थिंक उनका कहीं न्यूज़ में आया भी था कि दे वर नॉट इन्फॉर्म्ड कि यहाँ पे कोई फॉरेन कपल्स जो हैं वो ट्रैवल कर रहे हैं।
हम्म, फॉरेन, हाँ, हम्म,
तो व्हेन आई टोल्ड हर, इनके इनकी फैमिली के मेरे पास फ़ोन आने लग गए, बिकॉज ऑब्वियसली उनकी बेटी मेरे साथ है तो इट्स माई ऑल्सो रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये मुझसे उम्र में भी छोटी है, तो मेरे को भी था कि ये परेशान ना हो, टेंशन ना हो, तो I kept her in that loop of humour.
हम्म, हम्म, दिल में आएगा वापस जाना का?
मैंने बोला भी कि वहाँ झारखंड में एक टेंट लगाएंगे।
नहीं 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 नहीं, I think despite all of it I think हम लोग डिटर्मिन्ड थे।
I I
आई नो कि अगर ये हुआ भी है तो it is there is always a loophole around it, we just have to be careful.
we have to be very
But I don't think पूरे राइड में आई डोंट थिंक एक बारी भी, मतलब काफ़ी हर, हर रोज़, आई मीन आपको बुक में पता चलेगा कि हर रोज़ हमारे साथ कुछ ना कुछ टेक्निकल इशू, कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग हुआ है, but not once I think
interesting चीजें पता चलेंगी।
आप बुक लिख रहे हो क्या इस पे?
ईदर।
जी
Yes, we are
इस पूरे
जी जी।
writing a book.
एपिसोड पे
Yes.
हाँ जी, हाँ जी,
ये एक नया एंगल बता देते हैं कि दोनों ने बुक भी लिखने की ठान ली है कि जो एक्सपीरियंस लाइफ में हुए उसको बुक में संजोया जाए।
जी जी
जी हाँ, हम लोग जितने हम जो लोग हमें मिले हैं, इवन ये ये जो एपिसोड हो रहा है हमारे साथ, इसके बारे में हम लोग लिखने वाले हैं कि ये, क्योंकि हम चाहते हैं कि अब ये डॉक्यूमेंट हो जाए और जो आने वाला फ्यूचर है, जो भी आने वाले लोग हैं, वो लोग ये चीज़ें पढ़ पाएँ, उन्हें पता चले कि पहले का इंडिया, मतलब नेक्स्ट ट्वेंटी इयर्स में तो बदल जाएगा बहुत कुछ।
यस।
तो बीस साल के क्या था यहाँ पर, कैसा हाईवे था, कैसे लोग थे, कैसे बात करते थे, और अतिथि देवो भव इसका एक्चुअली में मतलब क्या है।
क्या है? अच्छा, जल्दी से मैं दोनों से सवाल लूंगा। जिस पर्पस के लिए आप लोग थे, से नो टू ड्रग्स, तो आप लोग जब मिलते थे लोगों को कहते थे कि आप ड्रग्स से दूर रहिए, एजुकेशन में जाइए, अपने आसपास लोगों में अवेयरनेस कीजिए?
हाँ, मतलब मैं, अ, हुआ ये कि इनको मैंने पहले आगे भेजा था। इट, इट हैपेंड, अ, उधर जब हम लोग राजस्थान से गुजरात की तरफ जा रहे थे सेकेंड डे, तो मैंने इन्हें बोला था आगे जाने के लिए, तो वहाँ पे कुछ लोग मुझे मिले, तो उन लोगों के साथ मैंने बात करी एजुकेशन के बारे में। बच्चियाँ थी, स्कूल की बच्चियाँ थी, उनसे मैंने बात करी। उन्होंने एक चीज़ मुझे बोली जो कि रिकॉर्डेड भी है मेरे पास, आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करेंगे तो मैं भी आपको फॉलो करूँगी। And she is in fourth standard.
अच्छा, अच्छा,
गांव के बच्चे ऐसी बातें बोल रहे हैं मुझे, and I am like I am on the right path.
इंस्टाग्राम पे, हाँ,
मतलब मैं बिल्कुल सही पाथ पर हूँ कि पढ़ाई पे ध्यान दो, इन सब चीजों को छोड़ो।
Yeah, so what was the question?
यही यही कि एजुकेशन फोर्थ क्लास के बच्चे कह रहे हैं कि इंस्टाग्राम पे फॉलो करो।
यही एजुकेशन
जी जी जी। So I think to some extent मेरे को लगता है कि there is a lot of work, काफ़ी uh, काम हो चुका है in the area of education, and I think this is जो हमने कोशिश की है, this is just to add to all the work जो अभी तक हुआ है in the area of education. This is only adding to that. So that was the whole objective of this entire ride.
तो नेक्स्ट राइड की तैयारी है, सोचा है? जो जो चैलेंजेस आए हैं कि बाइक रास्ते में रात है, खराब है, लड़की है, वो तो एक बैक ऑफ माइंड में रहता है ना।
Yes. जी जी जी। हाँ जी, वो तो है। आई थिंक वो होता ही है, बट द थिंग इज वो तो हमेशा ही रहेगा। आई थिंक इररिस्पेक्टिव है वो तो, अगर मतलब जो सेफ्टी का जो कंसर्न है वो तो आप अपने मतलब सिटी में भी आप राइड करेंगे तभी हो सकता है।
वर्किंग मेमोरी में
So I think yes, but we have made a lot of plans. हमें पता है कि very soon, soon as we finish with the book, we are going to be riding soon for
जाना है।
हाँ, next
another.
हाँ।
chapter, the next chapter is gonna come up, because मैंने इनके साथ ऑलरेडी इनका दिमाग खा लिया है। मैंने बोल दिया है कि आप, मैं प्लान बना रही हूँ और मैं आपको घसीटती हुई लेके आ रही हूँ उस ट्रिप के ऊपर, because I think we have gelled so well. I think we complete each other. वो पार्टनर में होता है ना, ये शी इज मोर शांत type of person and I am more loud person. और मैं मतलब सोचती भी नहीं हूँ बात करने से पहले। If I want to talk to somebody I just go and talk. She will think hundred times.
अच्छा, जल्दी से लास्ट में वो एक, कहते हैं ना, आप, आपका जो थीम था वो दोहरा दीजिए दो लाइनों में, जो आपने जिस पर्पस से ये सारी राइड की, दोनों प्लीज।
या यस, So we want to say yes to education, no to drugs.
Yes. To education, no to drugs.
बिल्कुल, yes to education, no से नो टू ड्रग्स। और दोनों लड़कियों ने 6000 किलोमीटर, देखिए 18 स्टेट्स का रास्ता कवर किया, बाइक भी खराब हुई, परेशानियां भी झेली, 3-4 घंटे सोए, लेकिन एक मकसद था, एजुकेशन पाइए, एजुकेशन से ही आपका सारा सिस्टम बदलेगा, ड्रग्स से दूर रहिए। और इसी तरह के लोग ही समाज में देखिए अवेयरनेस पैदा करते हैं, अपने खर्चे पर, अपनी बाइक पे, अपने आप को कहते हैं ना कि जिंदगी को चैलेंज में डालकर एक अवेयरनेस क्रिएट करना, वो बहुत अहम है। शायद यही प्रयास समाज को हमेशा आगे रखते हैं। वीडियो जर्नलिस्ट विनोद के साथ उमेश शर्मा, News18 Chandigarh.